मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर बेहद चिंतित हैं। खुद कोरोना पॉजिटिव होने के बाद भी लगातार बैठकें कर हालातों का जायजा ले रही हैं। इसी कड़ी में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने वर्चुअल बैठक ली, जहाँ मुख्यमंत्री गहलोत ने कोरोना के बढ़ते मामलों पर चिंता ज़ाहिर करते हुए ज़रूरी दिशा निर्देश दिए। तो वहीं बैठक में मुख्यमंत्री ने वैक्सीनेशन को लेकर चर्चा की। इसी के साथ लोगों से कोरोना प्रोटोकॉल की पालना करने की अपील की और कहा कि लोग अभी भी लापरवाही बरत रहे हैं। इस समय बच्चों की वैक्सीन पर हमारा विशेष फोकस है। स्कूलों को लेकर सरकार कोई जल्दबाजी में फैसला नहीं करेगी।
टीकाकरण भी प्रारंभ हो। पता नहीं ये तीसरी लहर रहेगी, चौथी लहर चलेगी। कई मुल्कों में चौथी लहर आ चुकी है। इसलिए हमें चिंता इस बात की है कि हम दो बातों में जोड़ दें भारत सरकार को। एक तो ये कि बच्चों के टीकाकरण की तरफ़ वो फैसला करें। पंद्रह साल के बच्चों की तो क्या, तो बारह साल के तो कर ही सकते थे ये। जो कोवैक्सीन की जो ट्रायल हुई थी, वो बारह साल के बच्चों को भी हो गई और उससे छोटे बच्चों की भी हो गई। और हम कैसे ऑर्गेनाइज करें कि वैक्सीन हमारे देश में और ज़्यादा अधिक से अधिक उपलब्ध हो सके, दुनिया के मुल्कों से आ सके, कुछ भी करें, परंतु हम लोग चाहेंगे कि हमारे बच्चों को जो है उनको वैक्सीन लगे। हर माँ बाप को चिंता बच्चों की होती है। और तीसरी लहर के लिए जब सुनते थे पहले कि तीसरी लहर आएगी बच्चों के लिए आएगी, हालाँकि बच्चे अभी भी बहुत आ रहे हैं, पर फिर भी जो तीसरी लहर में जो चिंता सता रही थी वैसी स्थिति इसलिए नहीं बनी है कि वैक्सीन में हम लोग काफ़ी कामयाब रहे। अगर वैक्सीन में कामयाब नहीं रहते तो शायद अभी जो है हम ज़्यादा तकलीफ में आते। ये तो तमाम डॉक्टर्स, तमाम एक्सपर्ट कह रहे हैं कि वैक्सीन ने बचा लिया देश को और प्रदेश को। तो मैं चाहूँगा कि भारत सरकार को, प्रधानमंत्री जी को हम लोग जवाब देंगे, स्वास्थ्य मंत्री जी से बात भी करेंगे कि किस प्रकार से वे सबको अलाउ करें। और ये जो कोमॉर्बिड की शर्त रखी गई है सिक्सटी प्लस वाले लोगों को, तो उसके लिए वो शर्त हटनी चाहिए। कई लोग तो प्राइवेट जो है हॉस्पिटल्स वहाँ जाके करवा सकते हैं।